एलेक्ट्रिक, बाइक और बिजली चोर चंदर प्रकाश एक बिजली मकैनिक था वो शहर के बिजली विभाग में काम किया करता था वो अपने आपको बहुत ही होश्यार समझता था उसका बेटा चंदु भी अपने पिता की तरह खुद को बहुत होश्यार समझता था चंदर प्रकाश ने अपना घर गाओं के कोने में बनाया हुआ था क्यूंकि वो वहाँ बिजली चोरी करता था उसने अपने घर में बिजली का कनेक्शन सिरफ नाम के लिए लगा रखा था उसने गाओं के कोने में अपने घर के पास बने बिजली के ट्रांसफार्मर से गैर कानूनी धंसे बिजली लगा रखी थी उसके घर के सारे उपकरण उसी बिजली से चलते थे एक दिन जब वो काम से घर वाफिस लोटा तो उसने अपनी पत्नी से कहा अरे विमला ये एसी क्यों बंद किया है भई कितनी गर्मी है एसी चलाओ उसकी बाद सुनकर उसकी बीबी विमला ने कहा अरे अगर एसी चलाओंगी तो बिजली का बिल कौन भरेगा हाँ अपनी बीबी की बाद सुनकर चंदर प्रकाश ने हसते वे कहा अरे मेरी बोली विमला बिजली के बिल की चिंता तू मत करो अरे तुम जानती नहीं हमारे घर में तो बिजली मुफ्ट है मुफ्ट ट्रांसफार्मर से डिरेक्ट लाइन लगा रखी है मैंने जितना मर्जी एसी चलाओ तभी उसका बेटा चंदू से आकर कहता है पापा पापा देखो मैंने बैटरी से चलने वाली बाइक बनाई है अरे वह बेटा तू तो मेरा नाम जुरूर रोशन करेगा देखा बिमला कितना होश्यार है हमारा चंदू अपने पापा की बाद सुनकर चंदू ने कहा हाँ पापा समझाओ ना मा को मा तो मुझे बैटरी चार्ज करने ही नहीं देती कहती है बिजली का बहुत बिलाता है चंदू की बाद सुनकर चंदर प्रकाष ने अपनी बीवी को डानते हुए कहा अरे क्यों रोकती हो बच्चे को इतना हुश्यार है बैटरी से चलने वाली बाइक बनाई है चार्ज करने दो इसे कौन सा बिजली का विल भरना है चला बेटा मेरे साथा मैं तुझे सिखाता हूँ कि कैसे बैटरी चार्ज करनी है वो भी बिना पैसे के चंदर परकास चंदू को बिजली चोरी करने के तरीके सिखाता है उसकी बीवी उसे बहुँ टोकती है लेकिन वो नहीं मानता अब चंदर परकास की तरह चंदू भी बिजली चोरी करना सीख चुका था एक दिन चंदू अपने दोस्तों के साथ अपनी बैटरी वाली बाइक लेकर दूसरे गाओं गया जहां पर उसकी बाइक की चार जिन खत्म हो गई तो उसके दोस्त ने उससे कहा अरे चंदू अब घर कैसे जाएंगे अरे दोस्तों फिक्र क्यों करता है अब देखना कैसे मैं खंबिल से बैटरी चार्ज करूँगा मेरे पिताजी ने मुझे बिजली चोरी करना सिखा दिया है चंदू अपनी बाइक को लेकर गाओं के कोने में एक ट्रांसफार्मर के पास चला जाता है और बिजली की तारों का एक सिरा अपनी बाइक में लगाता है और चार्जीन करने के लिए जैसे ही वो दूसरा सिरा ट्रांसफार्मर में लगाने लगता है तभी जोड़ दोड़ जा गिरता है और उसकी सारी बाइक जलकर राख हो जाती है धमाके की आवाज सुनकर गाउं के सभी लोग वहाँ भागे चले आते हैं चंदू की जान बज जाती है क्योंकि उसका पैयर एक लकड़ी के उपर था गाउं वाले उसे पूचते हैं कि उसे बिजली चोरी करना किसने सिखाया चंदू उन्हें सारी बात बता देता है अब चंदर प्रकाश को अपनी गलती का बहुत पस्तावा होता है क्योंकि उसकी गलती के कारण उसकी बेटे की जान जा सकती थी वो कभी जिंदगी में बिजली तो क्या किसी भी चीज की चोरी ना करने की कसम खा लेता है जादूई चाय वाले की दुकान थी सोनारपूर गाओं में रामू नाम का एक आदमी रहता था रामू की सोनारपूर गाओं के बाजार में एक चाय की दुकान थी वो भोती स्वादिश्च चाय बनाया करता था और चाय के सासर्थ पकोड़े और जलेबियां भी बेचा करता था सुनारपूर के बस टेंट के सामने उसकी दुकान होने के कारण उसका काम बहुत अच्छा चल रहा था तो आने जाने वाले याष्प्रियों को बुला बुला कर चाय पिलाया करता था चाय दे लो चाय, गर्मा गर्म चाय, स्वाद स्वाद चाय, ठकान मिटाने वाली रामू की स्पेशल चाय, चाय दे लो चाय आईए भाई सहब, आप चाय पीएंगे या जिलेबिया खाएंगे? अरे भाईया ठक चुके हैं, कुछ भी खिला दो इसी तरहा रामू सबी राहागीरों को बड़े प्यार से चाय पिलाया करता था रामू दिल का बहुत अच्छा था जिसके पास पैसे नहीं होते थे वो उन्हें मुर्ष में ही चाय प्राजिया करता था और हमेशा जरूरत मंदों की मदद करता था सब खुद सही चल रहा था लेकिन अचानक एक महामारी फैलने के कारण सोनारकूर के सारे लोग बिमार होने लगे सभी लोगों को खांसी जुखाम ने आ घेरा जिसको देखो रही खांसने लगा एक दिन एक आदमी खांसता हुआ आया और रामू की दुकान पर इसमे खांसने हुए कहा रहे ना जाने ये खांसी ख़व जाएगी हम तो दुखी हो गए है रामू ने उसे बड़े प्यार से चाय पिलाए और भगवान से कहने लगा हे भगवान, कोई तो इलाज होगा इस महामारी का तब ही अचानक एक साधू बाबा रामू की दुखान पर आए पणा महाराज, आईए, बैठिये, क्या सेवा करूँ आपकी उस साधू बाबा ने अपनी जोले में से एक जड़ी बूटी निकालते हुए रामू से कहा रामू, मुझे पता है, तुम दिल के बहुत अच्छे हो एक काम करो, ये जड़ी बूटी लो और अपनी चाय में मिला कर सभी लोगों को पिलाओ इससे पूरे गाउं का भला होगा और हाँ, सबसे पहली चाय मुझे ही पिलाओ जी महाराज रामू ने वैसा ही किया रामू ने साधू बाबा से जड़ी बूटी लेकर चाय में डाल कर बहुती स्वाथ चाय बनाई और वो चाय उस खांसते हुए आदमी और साधू बाबा को पीने को दी चाय पीते ही चमतकार हो गया उस आदमी की सारी खांसी चली गई अरे, ये क्या जादू है चाय पीते ही मेरी सारी खांसी गायव हो गई मैं ठीक हो गया तभी रामू ने पलट कर देखा वो सादू महराज गायव हो चुके थे रामू ने भगवान का धन्यवाद करते हुए कहा हे प्रभू तेरा बहुत बहुत शुक्रिया अब रामू सभी राहगीरों को वो जड़ी बुटी वाली चाय पिलाने लगा और चाय पिते ही सभी का रोक दूर हो गया और सोनारपूर में फिस्टे खुशी न लोट आई और अब रामू की चाय की दुकान को सभी लोग जादूई चाय की दुकान के नाम से जानने लगे दो राक्षस और जादूई पेट्रोल पंप काली पाहडी वाले नीचे के मैदानी जंगल में बक और चक नाम के दो राक्षस कई सालों से रहते थे वे दोनों राक्षत होने के बाद भी बहुत ही अच्छे थे उन्होंने कभी किसी जीव को तंग नहीं किया वो दोनों जंगल में उगने वाले फल, फूल और पत्ते खाकर ही अपना गुजारा किया करते थे लेकिन वो लोग पास के शहर की बढ़ती अबादी से बहुत परिशान थे अरे भाई चक, देख तो शहर कितना बढ़ता ही जा रहा है हाँ भाई भाग, लगता है एक दिन ये नदी और पहाड़ी पार करके हमारे जंगल में भी आ जाएगा तब हम क्या करेंगे हाँ, मैंने तो सुना है कि इनसान हम राक्षसों से बहुत डरते हैं और अब तो इनसानों के पास ऐसे ऐसे हत्यार हैं कि वो हमें मार ही डालेंगे हाँ भाई, देखते हैं क्या होगा चलो भूग लगी है, थोड़े केले खा लेते हैं उन दोनों के चिंता जायज थी एक दिन उन्होंने देखा कि इनसानों ने खाली पहाडी में सुरंग बना कर एक सड़क बना ली है और वो लोग काफी सारी मुश्मीने लेकर जंगल में आ रहे हैं ऐसा देखकर वो दोनों पहाडी के नर्जी एक जमीन के अंदर गुखा में छुप दे अब शहर पार से इनसान जंगल में आकर बस्ती बनाने लगा था लेकिन वो दोनों राक्षत जमीन के अंदर ही गुखा में छुपे रहे और रात को चोरी-चोरी बहा निकलते और अपने खाने के लिए फल बगरा गुखा में ले जाया करते थे लेकिन इनसानों में जहनल खासना शुरू कर दिया और अब बक और चक के लिए खाने के लिए चीजें बहुत कम बचने लगी एक दिन उन्हों ने देखा कि जिस गुखा में वो चुपे हुए थे उसके उपर से कोई खुदाई कर रहा था ये देख कर वो घुबरा गए लेकिन शाम होते ही खुदाई बंध हो गई और वो दोनों रात कंधेरे में उस गुखा से बाहा निकले तो उन्होंने देखा कि उनकी गुफा के ओपर एक पेट्रोल पम बनने जा रहा था ये देखकर बक ने चक से कहा मैंने सुना है इनसान बहुत लालची होता है चलो पेट्रोल पम माली को लालच देते हैं और वो दोनों पेट्रोल पम माली के घर पहुंचे पेट्रोल पम मालिक उन दोनों को देखकर ढर गया लेकिन बक और चक ने उन्हें सारी बात बताई और काफी सारे पैसे और सोना चांदी का लालस दिया सोना चांदी की बात सुनकर पेट्रोल पम का मालिक मान गया और उसने उन दोनों से कहा ठीक है महराज जैसा आप कहो लेकिन उझे बताओ करना क्या है तो बक ने उससे कहा देखो मेरी बात सुनो तुम वहाँ पर जो मरजी बनाओ लेकिन उसके नीचे हमारा घर है उसे नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए हम तुम्हें बहुत सारा सोना चांदी देंगे और तुम्हारे पैट्रोल पंप में मुफ्त का पैट्रोल भी हमेशा आता रहेगा लेकिन तुम्हें लोगों को थोड़ा सस्ते दाम में पैट्रोल देना पड़ेगा ठीक है महराज जैसा आप कहो और वो दोनों उससे बात करके वापिस आ जाते हैं और अपने जादुई शक्तियों से रातो रात ही अपने घर के उपर एक पैट्रोल पंप तयार कर देते हैं और पैट्रोल पंप मालिके घर खूब सारा सोना चांदी भी दे देते हैं अब पेट्रोल पम का मालिक सस्ते दावों में लोगों को पेट्रोल देने लगता है और उस पेट्रोल पम के नीचे बक और चक अराम से रहते हैं और भगवान से कहते हैं कि वहरे भगवान क्या चीज बनाई है तुने इंसान रामू और श्यामू सुंदर नगर में एक ही कॉलेज में पड़ा करते थे दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त थे वे दोनों एक साथ ही कॉलेज आते क्लास में पड़ते और कॉलेज की केंटीन में एक साथ बैठ खरी खाना खाया करते थे वो दोनों बहुत ही पेटू और शरार्थी किसम के लड़के थे उन्हें हर काम करते हुए खाने का ही सूथता था और खासकर खाते हुए तो वो लोग बहुत ही शरार्थ किया करते थे एक दिन जब इतिहास के टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे तब श्यामू को कॉलिज की कैंटीन से समोसे बनने की खुश्बु आती है उसने रामू को इशारा करते हुए कहा अरे रामू देख तो कितने अच्छी खुश्बु आ रही है और यहाँ पर पता नहीं इतिहास का पिरिड कब खत्म होगा अरे हाँ हाँ श्यामू मैं भी यही सोच रहा हूँ चलो कुछ जुगार करते है उन्हें आपस में बात करते देख इतिहास के टीचर ने पूछा अरे रामू श्यामू क्या कर रहे हैं तुम दोनो क्लास में बैटे हो या पार्क में चुपचा बैठो अरे सर, सर मेरे बहुत पेट में दर्ध हो रहा है सर, सर क्या मैं बाहर जा सकता हूँ अच्चा ठीक है जाओ निकलो यहां से दोनो दोनो बड़ी खुशी-खुशी कलास से बाहर चले जाते हैं और सीधा कैंटीन में पहुंचते है कैंटीन के मालिक जक्तार उन्हें देखकर बहुत दुखी हो जाते है और अपने कारी गर से कहते है अरह छोटू, आगे दोना बुक्षड, देख तो क्या खाएंगे ये रामू और शामू समोसे खाने के लिए मांगते है और देखते ही देखते वो काफी सारे समोसे चट कर जाते हैं और वो बाकी खड़े लोग उन्हें देखते रहते हैं तभी एक लड़का जकतार से कहता है अरे चाचा क्या करते हो आप भी आज भी ये दोनों सारे समोसे खा गे अरे बेटा मैं तो इनसे खुद दुखी हूँ, क्या करूँ तब ही ओ लड़का जगतार के कान में कुछ बात कहता है हाँ हाँ, ये ठीक रहेगा, कल ऐसा ही करूँगा अगले दिन जैसे ही रामू शामू कैंटीन में आते हैं तो वो देखकर हैरान हो जाते हैं कि एक टेबल पर नूडल के भरे भरे दो बाउल पड़े थे अरे चाचा ये क्या है चुनवाती, हमें भी बताओ अरे आओ आओ, बेटा ये खाज लगता है तुम दोनों के लिए है अरे भाई, जो ये दो नूडल के बाउल दो मिनट में खा जाएगा उसे में पूरे साल भर कैंटीन में मुफ्त खाना खिलाऊंगा ये सुनकर वो दोनों बहुत खुश हो जाते हैं अरे चाचा बस इतनी सी बाद, और अगर नहीं खा पाए तो अरे भाई तो क्या, तो उने साल भर के पैसे देने होंगे रामो और शामू एक दूसरे को देखते हैं और चुनाते सिवकार करने के लिए हां कर देते हैं लेकिन जैसे ही रामो शामू नूडल्स खाने लगते हैं वो देखकर हैरान हो जाते हैं कि नूडल्स के नीचे दो काफी सारी मिर्च वाले नूडल्स भरे हुए थे वो दोनों मिर्च लगने के कारण चिलान लगते हैं अरे हाई हाई मरगया मरगया इतनी मिर्च हाई को पानी पीने को दो पानी दो पानी दो भाई अरे जल्ली पानी दो तभी केंटीन मालिक जक्तार कहता है अरे छोटू दे इनको पानी दे साथ में एगिला दूद का भी दे और हाँ बेटा तुम्हारे दो मिनट होगे पूरे और नुडल रहे गे अभी अधूरे चलो चलो उठो मुल साफ करो और एक साल के खाने के पैसे दो रामू और शामू को शर्त के अनुसार खाने के पैसे देने पड़ते हैं और दोनों कान पकरते हैं कि कभी किसी के साथ शरारत नहीं करेंगे और खास कर किसी को खाने पीने के लिए तो बिल्कुल भी तंग नहीं करेंगे